नमश्वा आप देख रहे हैं TV News की एक्स्क्लूजिव खबरें अमेरिका के फ्लॉरीजा में एक नौ महिने के बच्चे की दर्दनात मौत हो गई है बच्चे की माने कथित तौर पर उसके फॉर्मुला मिल्क में फैंटेनाइल मिला दिया था वह आपको बता दें पुलिस ने बताया कि बच्चा 26 जून को कैलाहन के एक घर में बेहोश पाया गया था नासाओ काउंटी शेरिफ बिल लीपर के अनुसार जिपकी के CPR के जरिये बच्चे को पुनरजीवित करने की कोशिश की लेकिन बाद में जैक्सनन विले के एक अस्पताल में उसकी म्रत्यों हो गए बच्चे की 17 वर्षिय मान ने शुरू में जाच करताओं से कहा कि उसे कुछ भी नहीं पता है कि क्या हुआ था लेकिन अगले कुछ हपतों में पूरा मामला खुला तो पुलिस भी हैरान रहे गे बच्चे के शॉप की जाच में पता चला है कि उसके शरीर में 10 लोगों को मौत देने लायक परियाप्त फेंटेनाइल था मंगलबार को पूस्ताज के दौरान मा ने कबूल किया कि वह ठकी हुई थी और जिस दिन बच्चे की मृत्यों हुई उस दिन वह थोड़ा सोना चाहती थी जबकि बच्चा रो रहा था इसलिए उसने बच्चे को सुलाने के लिए ऐसा किया और बच्चे को ड्रग दे लिया जिससे बच्चे की मौत हो गई